भारत में शरणार्थी बनकर रहे तिब्बतियों ने चीन को बेनकाब करने के लिए तिब्बती यूथ कांग्रेस ने Indo Tibet bike रैली टू एक्सपोज China का आयोजन किया है। यह बाइक रैली धर्मशाला से तिब्बत बॉर्डर तक निकाली जाएगी, जिसको कांगड़ा के सांसद किशन कपूर ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया था। वहीं गत दिवस यह रैली विश्राम के लिए बिलासपुर रुकी थी, जिसको बिलासपुर भाजपा के जिलाध्यक्ष स्वतंत्र संख्यान ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। मैकलोडगंज से छप्पन बाइकर रवाना हुए हैं, जो भारत तिब्बत बॉर्डर तक जाएँगे। पाँच दिवसीय यह रैली तेईस नवंबर को अपने गंतव्य पहुंचेगी। इस दौरान तिब्बतियन यूथ कांग्रेस के सदस्यों ने अपनी राष्ट्र परंपरा का निर्वहन करते हुए राष्ट्रीय गान के साथ भारत माता की जय के नारे भी लगाए। स्वतंत्र संख्यान ने बताया कि जिस तरह चीन तिब्बतियन समुदाय के लोगों की परंपराएँ, मान्यताएँ और धार्मिक चिन्ह मिटाने की कोशिश कर रहा है, उससे इन लोगों में काफ़ी आक्रोश है और इन युवाओं में अपनी मातृभूमि पर न रहने का दुख, दर्द साफ़ दिखाई देता है। वहीं उनमें अपने राष्ट्र को लेकर एक नई उमंग जगी है, क्योंकि जिस तरह से भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चाइना के खिलाफ अपने सैनिकों को खड़ा किया है, उससे उनमें एक नई उमंग जगी है कि तिब्बत भी कभी एक आज़ाद मुल्क होगा। PLTV news bureau report, Bilaspur.